बच्चों के द्वारा बच्चों के साथ बच्चों के लिए और उनका आज ऐसा सक्षम हो सके तागी हम सब का भविश्य सुरक्षेत हो हम इस पूरे प्रक्रिया को जमीन स्टरी से उठाना चाहते हैं कि जब नीतिया निधारित होते हैं जब action plan बनते हों उनके पीछे बच्चों का उतना ही हट करें हम यह पूछते कि क्या उनकी वास्तविक का मैटल करती है कि मैटल करती है तो कैसे हम उन्हें आवाज दे उनकी पहचान बनाए और उनकी जरूरत ने हमारी नीतियों को निधार और यह रिपोर्ट का ये भी प्रयास है कि पुरे देश के बिन प्रांतों के बिन संस्थाओं के और विदन क्षेत्रों के सब्वर्शन बिनके और सब्वशन चलुम और सब की जरूरतों और सब की सोच इकट्टे मिलके उघर ऑर कर आए एक बनंद आवाज में कि सुरक्षित करें भविश्य आज का बच्चों के दुरूरत को पुड़ा करते हैं सर आपके पास प्लान भी है, डेटा भी है, सब कुछ है बट अब एक्षिन कब लिया जाएगा तो मेरा सपना ही है कि अगले साल का बजट यदि उस बजट में सरकार बच्चों के लिए investment के रूप से, not cost के रूप से, investment के रूप से यदि अपनी योजना को commit करें आगे कि इस देश में जो 40% प्रतिशत जनता है, जो बच्चे हैं, युवा हैं उनके लिए हमारी योजना और योजना के जरिया हमारे जो resources ये committed हैं, तो मैं समझेगा कि हम कारक्रियानवन हो जाएगा इसका, यदि सरकार, हम और संस्थाएं ये नहीं करेंगी, तो शायद बच्चे इन फैसलों को अपने हाथ में ले ले, तो इसके ये वहमके और हमारे आपस के तक्राव की ज़दा ज़डाव नहीं हो सके तो हम इसको बहुत इच्छा सकाएं